प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं एस्ट्रो तक की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है रविवार का, तारीख है 11 दिसंबर 2022, पौष कृष्ण तृतीया पर चंद्रमा मिथुन राशि पुनर्वसु नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा दो, शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ दिशा रहेगी वायव्य, राहु काल रहेगा सुबह, राहु काल रहेगा शाम को साढ़े चार बजे से छः बजे तक का, भद्रा रहेगी सुबह सात बजकर चार मिनट से लेकर शाम को चार बजकर चौदह मिनट तक, सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा रात को आठ बजकर छत्तीस मिनट से लेकर अगले दिन सुबह सात बजकर चार मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा रात को आठ बजकर एक मिनट से लेकर रात को नौ बजकर इकतीस मिनट तक। और विशेष क्या है, अखुरक संकष्टी चतुर्थी है, बड़ा खास दिन है, बड़ा खास दिन है गणपति का। और अखुरक का मतलब जो होता है वो देव जो चूहे की सवारी करते हैं, जो मूषक की सवारी करते हैं। और आपको स्पेशल उपाय में बताएंगे, विशेष उपाय में बताएंगे अखुरक चतुर्थी पर गणपति कैसे देंगे भौतिक सुखों की प्राप्ति। उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखना पड़ेगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। कारोबार में मेहनत रंग लाएगी, कामकाज से लोग प्रभावित होंगे, घरेलू माहौल ठीक रहेगा, जीवन साथी के साथ में खरीदारी करेंगे, प्रेमी से नजदीकियां बढ़ेंगी। उपाय ये करें कि किसी गरीब को राजमा दान करें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। दोस्त सहयोग करेंगे, कार्यक्षेत्र में बदलाव आएगा, छात्र सकारात्मक रहेंगे, घरेलू जीवन सुधरेगा, प्रेम जीवन रसिक रहेगा। उपाय जीवन साथी का पूरा जीवन साथी को पूरा सहयोग देंगे। उपाय ये करें कि इच्छा अनुसार गुड़ का सेवन करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। तीसरी राशि मिथुन यानी कि जेमिनाई की बात करेंगे। कोई अच्छी खबर मिलेगी, आय के नए साधन बनेंगे, कामकाज में सफलता मिलेगी, जीवन साथी का प्रेम मिलेगा, परिवार का माहौल खुशनुमा बना रहेगा। उपाय ये करें कि किसी वृद्ध महिला को लाल कपड़ा दान करें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कार्य योजनाएं सफल रहेंगी, दोस्तों की राय लेने पर फायदा होगा, रिश्तेदार मददगार साबित होंगे, दाम्पत्य में खुशी मिलेगी, प्रेमी के साथ में समय बिताएंगे। उपाय ये करें कि घर की पूर्व दिशा में दीपक जलाएं, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। घरेलू मामले सुलझेंगे, दोस्तों की मदद से धन लाभ होगा, किसी भी काम में जल्दबाजी ना करें, प्रेम प्रसंग में सफलता मिलेगी, दाम्पत्य में खुशियां आएंगी। उपाय ये करें कि बाएं हाथ की अनामिका उंगली पर रोली लगाएं, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। कारोबारी स्थिति ठीक रहेगी, नई परियोजनाओं को लेकर खास व्यक्ति से मिलेंगे, चुनौतियां दूर होंगी, जीवन साथी पर खर्चा करेंगे, प्रेम जीवन रसिक रहेगा। उपाय ये करें कि रोली से मस्तक पर तिलक करें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी।
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। व्यवसाय में बेहतर मौके मिलेंगे, घरेलू काम पूरे होंगे, नए लोगों से दोस्ती होगी, कामकाज में परिजन सहयोग करेंगे, दाम्पत्य में गलतफहमियां दूर होंगी। उपाय ये करें कि किसी धर्मस्थल में लाल फूल चढ़ाएं, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सोचे हुए काम पूरे होंगे, अत्यधिक संवेदनशील रहेंगे, रिश्तेदारों से मनमुटाव के योग हैं, भाषा पर काबू रखें वरना समस्या बढ़ेगी, दाम्पत्य रसिक रहेगा। उपाय ये करें कि लाल पेन से हानि लिखकर पर्स में रखें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। कारोबार में तरक्की मिलेगी, खास काम शुरू करने की योजना बनाएंगे, शत्रुओं से सावधान रहें, परिजनों से सहयोग मिलेगा, जीवन साथी के साथ में घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करें कि किसी वृद्ध भिखारी को खजूर दान करें, शुभ अंक पांच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। घरेलू काम पूरे होने से राहत मिलेगी, व्यापार में बदलाव के प्लान बनाएंगे, संतान से खुशखबरी मिलेगी, जीवन साथी के साथ में मौज मस्ती में समय बीतेगा। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में अंजीर चढ़ाएं, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। व्यवसाय में सफलता मिलेगी, सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, घरेलू काम में भागदौड़ से थकावट रहेगी, दाम्पत्य मधुर रहेगा, व्यवहार से परिजन परेशान रहेंगे। उपाय ये करें कि लाल फूल पानी में बहा दें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी, रुका हुआ धन प्राप्त होगा, जीवन शैली बेहतर बनी रहेगी, बुजुर्गों की सलाह से लाभ होगा, जीवन साथी को बढ़िया उपहार देंगे। उपाय ये करेंगे गुलाब का इत्र इस्तेमाल करें, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो भौतिक सुखों की प्राप्ति करवाएगा आपको। देखिए खास दिन है, अखुरक गणपति का दिन है और अखुरक संकष्टी चतुर्थी है। तो ऐसे में आप क्या करें, गणपति का पूजन करें और गणेश जी पर बेलपत्र चढ़ाएं और चढ़ा हुआ बेलपत्र अपनी तिजोरी में रख दें। सूखा बेलफल, बिल्वगिरी जिसे कहते हैं, वो बाजार में आराम से उपलब्ध होती है, उसे स्थापित कर दें और उस पूरे प्रयोग में गणपति के एक विशेष मंत्र का जाप करें। मंत्र को ध्यान से सुनिएगा, ओम दुर्वा बिल्व प्रियाय नमः, यानी कि गणपति को दुर्वा और बिल्व दोनों प्रिय होते हैं। और तो ओम दुर्वा बिल्व प्रियाय नमः, आश्वस्त करता हूं भौतिक सुखों की निश्चित प्राप्ति होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।